नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 2022 में जो भी आपके सभी नए appointment हुए हैं उन सारे appointment से जुड़े हुए प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Unacademy के ऊपर कोई भी कोर्स परचेज करने का सोच रहे हैं तो इस महीने के बाद Unacademy के जितने भी कोर्सेज हैं उनके प्राइस आपके 10 से 20% बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप कोई भी कोर्स Unacademy के ऊपर परचेज करना चाहते हैं, यानी कि किसी भी एग्जाम की तैयारी एक सिस्टमेटिक वे में करना चाहते हैं, तो आप इसी महीने में उस पार्टिकुलर कोर्स को परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं KV10 तो आपको तुरंत 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आप लोग किसी भी कोर्स के ऊपर मैक्सिमम डिस्काउंट चाहते हैं तो उसके लिए आप सिंपली मेरे व्हाट्सएप नंबर nine eight three eight double four three one double zero के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं और Unacademy के ऊपर जितने भी कोर्सेज हैं उन पे आप मैक्सिमम डिस्काउंट भी अवेल कर सकते हैं। तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि मार्च 2022 में एयर इंडिया के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो जरूर ध्यान रखिएगा, एयर इंडिया के जो अध्यक्ष बनाए गए हैं नाम इनका है एन चंद्रशेखरन। तो टाटा सन्स के भी ये अध्यक्ष हैं और अब एयर इंडिया के भी अध्यक्ष बन गए हैं, यानी कि ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में सेबी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? बात हो रही है सेबी की, यानी कि securities and exchange board of India की बात हो रही है और इसकी जो नई अध्यक्ष बनी है नाम इनका है माधवी पुरी बच। जरूर इनका नाम ध्यान रखिएगा, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं माधवी पुरी बच जो कि सेबी की इससे पहले पूर्णकालिक सदस्य हुआ करती थी, वो अजय त्यागी के स्थान पर अब सेबी की नई अध्यक्ष बन गई हैं, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अभी मैंने आपको बताया कि जो होल टाइम मेंबर थी माधवी पुरी बच, वो अध्यक्ष बन गई हैं, तो उनका जो स्थान खाली हुआ था उस पर एसबीआई के एमडी अश्विनी भाटिया की नियुक्ति हुई है। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, सेबी की नई जो पूर्णकालिक सदस्य बने हैं इनका नाम अश्विनी भाटिया है, यानी कि ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है देवाशीष पांडा की और इन्होंने स्थान लिया है सुभाष चंद्र खूंटिया का। ध्यान रखिएगा, IRDAI का जो हेडक्वार्टर है वो आपको हैदराबाद में मिलेगा और ये हमारे देश में बीमा क्षेत्र को रेगुलेट करने वाली बॉडी है, तो डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में झॉन मिंग ने एससीओ के महासचिव का कार्यभार संभाला है। तो ये आपके किस देश के राजनयिक हैं? तो नाम से ही आप लोग समझ जाएंगे कि ये चाइना का है, तो चाइन, चाइना यहाँ पर हो जाएगा सही, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में इफ्को कंपनी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इफ्को के नए अध्यक्ष की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस पद पर नियुक्ति हो गई है दिलीप संघानी की। कौन? इफ्को कंपनी के नए अध्यक्ष बन गए हैं दिलीप संघानी। आपको नीचे कमेंट में ये बताना है कि इफ्को कंपनी के अध्यक्ष कौन थे जिनका निधन हुआ था और उनके स्थान पर अब दिलीप संघानी अपॉइंट हुए हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में कृषि लागत और मूल्य आयोग के अध्यक्ष के पद पर पुनः किसे नियुक्त किया गया? तो इसके अध्यक्ष पहले थे विजय पाल शर्मा साहब। कौन थे? विजय पाल शर्मा इसके पहले अध्यक्ष थे और अब एक बार फिर से इनको अपॉइंट कर दिया गया है कृषि लागत और मूल्य आयोग के अध्यक्ष के पद पर। तो ऑप्शन यहां पर बी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, सीएसीपी है क्या? तो हमारे देश में जो आपके एमएसपी की व्यवस्था होती है, किस फसल के ऊपर एमएसपी की दर कितनी होगी, ये निर्धारित करने वाली बॉडी है सीएसीपी। तो इसके एक बार फिर से अध्यक्ष बन गए हैं विजय पाल शर्मा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में भारत सरकार ने मुख्य आर्थिक सलाहकार के पद पर किसे नियुक्त किया है? तो भारत सरकार के द्वारा डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरम को हमारे भारत का नया चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर बनाया गया है। तो जरूर आप लोग इनके बारे में ध्यान रखेंगे। ऑप्शन बी हो जाएगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एचपीसीएल के नए चेयरमैन के पद पर किसे नियुक्त किया गया? एचपीसीएल यानी कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड इसका नाम है। भारत सरकार के अधीन यह एक सरकारी उपक्रम है और इसके जो नए सीएमडी बने हैं उनका नाम है पुष्प कुमार जोशी। क्या नाम है? पुष्प कुमार जोशी इनका नाम है। तो अब ये एचपीसीएल के नए अध्यक्ष बन गए हैं। ध्यान रखिएगा, एचपीसीएल का जो हेडक्वार्टर है वो आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में आईएमएफ का अगला मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया? तो आईएमएफ की जो अर्थशास्त्री थी वो हमारे भारत की गीता गोपीनाथन थी, लेकिन पिछले साल उनका कार्यकाल समाप्त हो चुका है। तो अब उनके स्थान पर पियरे ओलिवियर गौरिचेस, क्या नाम है? पियरे ओलिवर, ओलिवियर गौरिचेस, ये आईएमएफ के नए चीफ इकोनॉमिस्ट बने हैं। तो नाम जरूर ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन ओपेक के नए सचिव कौन बनाए गए हैं? तो ओपेक के जो नए सचिव बन गए हैं, नाम इनका है हैथम अल घीस। क्या नाम है? हैथम अल घीस इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ओपेक के बारे में मैंने आपको बता रखा है कि सितंबर 1960 में इसकी स्थापना हुई थी। टोटल जो सदस्य देश हैं उनकी संख्या 13 है और ये आपके दुनिया के जो तेलों के निर्यात करने वाले देश हैं उनका एक संगठन है। तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में। ऑप्शन हमारा हैथम अली घीस यानी कि बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में आरबीआई के किस पूर्व गवर्नर को एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। यहाँ पर नियुक्ति हुई है उर्जित पटेल की। किसकी? उर्जित पटेल एआईआईबी के नए उपाध्यक्ष बन गए हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन नियुक्त किए गए? तो रेलवे बोर्ड की बात करते हैं, इसके जो नए अध्यक्ष और सीईओ बने हैं नाम है बीके त्रिपाठी। क्या नाम है? बीके त्रिपाठी इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में इसरो के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो इसरो के जो हमारे नए अध्यक्ष बन गए हैं नाम इनका है डॉक्टर एस सोमनाथ। क्या नाम है? डॉक्टर एस सोमनाथ इनका नाम है और इन्होंने आपके के सिवन साहब का स्थान लिया है। तो फिलहाल ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अलका मित्तल किस महारत्न कंपनी की पहली महिला प्रमुख बनी है? तो ध्यान रखेंगे अलका मित्तल ओएनजीसी की नई सीएमडी बना दी गई हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ओएनजीसी हमारे यहाँ की एक महारत्न कंपनी है और इसकी जो नई सीएमडी बनी है या आप कह सकते हैं पहली महिला सीएमडी बनी है, नाम इनका है अलका मित्तल। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक कौन बने? बात हो रही है पहले नेशनल मेरीटाइम सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर की और इस पद पर नियुक्ति हुई है जी अशोक कुमार की। किसकी? जी अशोक कुमार नियुक्त हुए हैं, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं विनीत जोशी। कौन बने हैं? सीबीएसई के जो नए अध्यक्ष बने हैं इनका नाम है विनीत जोशी। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में कर्मचारी चयन आयोग के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? कर्मचारी चयन आयोग यानी कि बात हो रही है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की, यानी कि SSC की, और इसके जो नए अध्यक्ष बने हैं नाम है एस किशोर। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? तो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की बात हो रही है और इसकी जो पहली महिला कुलपति बनी है, नाम इनका है एस धुलीपुड़ी पंडित। क्या नाम है? एस धुलीपुड़ी पंडित इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। और आपको ये ध्यान रखना है कि धुलीपुड़ी पंडित जो हैं, शांति श्री डी पंडित जो हैं, ये आपके जेएनयू की पहली महिला चांसलर बनी हैं, तो जरूर ध्यान रखेंगे इनके बारे में। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में एनसीईआरटी के नए निदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो एनसीईआरटी की बात हो रही है, नए निदेशक बन गए हैं दिनेश प्रसाद। कौन बने हैं? दिनेश प्रसाद बने हैं, तो यहां पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में एयरलाइंस कंपनी इंडिगो के पहले प्रबंध निदेशक कौन बने? तो इंडिगो कंपनी के संस्थापक हैं, नाम इनका राहुल भाटिया है और ये इंडिगो कंपनी के पहले एमडी बने हैं। ध्यान रखिएगा, इंडिगो कंपनी में इससे पहले एमडी का पद नहीं था, तो अब पहली बार एमडी का पद क्रिएट किया गया और इस पर अपॉइंट हुए हैं राहुल भाटिया, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। वैसे अगर हम लोग इंडिगो कंपनी के हेडक्वार्टर की बात करें तो वो आपको गुरुग्राम में मिल जाएगा और उसके सीईओ हैं, नाम है रोनोजॉय दत्ता। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में लेखा महानियंत्रक के पद का जो अतिरिक्त प्रभार है ये किसको दिया गया है? तो ये जो अतिरिक्त प्रभार है ये दिया गया है आपके सोनाली सिंह को। किसे मिला है? सोनाली सिंह को ये प्रभार दिया गया है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि दीपक दास अभी तक हमारे कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट थे, जो कि 31 जनवरी को सेवानिवृत्त हो गए थे, तो उसके बाद में सोनाली सिंह की यहाँ पर appointment हुई है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? बात हो रही है यूजीसी की, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। जेएनयू के जो पूर्व वाइस चांसलर हैं एम जगदीश कुमार, कौन? एम जगदीश कुमार, ये आपके यूजीसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। तो ध्यान आपको ये रखना है, जेएनयू के ये चांसलर, वाइस चांसलर थे, जो कि अब यूजीसी के नए चेयरमैन बने हैं, तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के नए महानिदेशक का जो पदभार है वो किसने ग्रहण किया? तो हमारे तटरक्षक बल के जो नए डायरेक्टर जनरल बने हैं, नाम इनका है बी एस पठानिया। क्या नाम है? बी एस पठानिया इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो एनएचएआई की बात हो रही है, यानी कि national highway authority of India की बात हो रही है, और यहाँ पर नियुक्ति हो गई है अलका उपाध्याय की। किसकी? अलका उपाध्याय की यहाँ पर appointment हुई है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में यूको बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यूको बैंक की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा यहाँ पर appointment हुआ है सोमा शंकर प्रसाद का। किसे? सोमा शंकर प्रसाद यहाँ पर appointment हुए हैं, तो जरूर आप लोग ध्यान रखिएगा। यूको बैंक जो कि एक सरकारी बैंक है, फिलहाल अभी तक तो सरकारी ही है और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कोलकाता में। तो सोमा शंकर प्रसाद इसके नए एमडी और सीईओ बन गए हैं, तो डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में भारत सरकार ने किसे पीएनबी के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया? तो पीएनबी ये भी हमारा अभी तो सरकारी ही बैंक है, अठारह सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके जो नए एमडी और सीईओ बने हैं नाम है अतुल कुमार गोयल। क्या नाम है? अतुल कुमार गोयल इनका नाम है, जो पहले यूको बैंक वाले थे। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में फिक्की के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर फिक्की के जो नए अध्यक्ष बने हैं नाम इनका है संजीव मेहता। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर जो कंपनी है उसके ये इस समय एमडी और सीईओ हैं और ये बने हैं फिक्की के नए अध्यक्ष। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में राजेश गोपीनाथन को किस कंपनी ने पुनः पांच वर्षों के लिए एमडी और सीईओ के पद पर नियुक्त कर दिया है? तो यहाँ पर इनकी नियुक्ति की गई है टीसीएस के द्वारा, यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के द्वारा। ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में ऑयल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो ऑयल इंडिया लिमिटेड की बात करते हैं, इसके जो नए अध्यक्ष बने हैं नाम उनका रंजीत रथ है। क्या नाम है? रंजीत रथ उनका नाम है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। बाकी ऑयल इंडिया लिमिटेड की बात करते हैं तो हेडक्वार्टर आपको नोएडा में मिल ही जाएगा। चलिए कमेंट में आप लोग मुझे ये बताइएगा कि ऑयल इंडिया लिमिटेड महारत्न है, नवरत्न है या फिर मिनी रत्न कंपनी है, तो ये किस प्रकार की कंपनी है ये आप मुझे नीचे कमेंट में बताएंगे। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा चार धाम परियोजना समिति के अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर नियुक्ति की गई है जस्टिस ए के सीकरी की। किसकी? जस्टिस ए के सीकरी अपॉइंट हुए हैं यहाँ पर, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं कि जो हमारी हाई पावर्ड कमेटी है चार धाम प्रोजेक्ट के लिए, इसके पहले जो अध्यक्ष थे उनका नाम था रवि चोपड़ा, तो फरवरी में इन्होंने इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद में जस्टिस ए के सीकरी यहाँ पर इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में कितने वर्षों के लिए एन चंद्रशेखरन टाटा सन्स के पुनः अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं? तो ध्यान रखिएगा एन चंद्रशेखरन टाटा सन्स के एक बार फिर से अध्यक्ष बने हैं पांच सालों के लिए। कितने समय के लिए? पांच सालों के लिए अध्यक्ष बने हैं, तो ऑप्शन बी होगा यहां पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि the Institute of Chartered Accountant of India के नए अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? तो यहाँ पर नए अध्यक्ष बन गए हैं, नाम है इनका देवाशीष मित्रा। क्या नाम है? देवाशीष मित्रा इनका नाम है, जो कि Institute of Chartered Accountant of India के नए अध्यक्ष बने हैं। तो सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में अमीर सुबहानी को किस राज्य के नए मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो अमीर सुबहानी की बात करें, ये बन गए हैं आपके बिहार के। कहाँ के बने हैं? बिहार के नए मुख्य सचिव बने हैं, अमीर सुबहानी इनका नाम है। तो ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में अजय कुमार चौधरी के साथ में किसको आरबीआई का नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? तो एक तो हमारे अजय कुमार चौधरी बने हैं और दूसरे का नाम है दीपक कुमार। क्या नाम है? दूसरे का नाम दीपक कुमार है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में आरबीआई ने फिनटेक विभाग के प्रमुख के रूप में किसको नियुक्त किया है? तो आरबीआई के द्वारा नया फिनटेक विभाग बनाया गया है और इसके जो प्रमुख बने हैं, नाम इनका है अजय कुमार चौधरी। क्या नाम है? अजय कुमार चौधरी इनका नाम है। तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक के रूप में कौन पदभार ग्रहण किया है? तो राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन की बात हो रही है और इसके जो नए महानिदेशक बने हैं, नाम इनका है जी अशोक कुमार। जरूर ध्यान रखिएगा, स्वच्छ गंगा मिशन के ये नए महानिदेशक बन गए हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2022 में यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये जो बिजनेस काउंसिल है इसके नए अध्यक्ष बने हैं अतुल केशव। क्या नाम है? अतुल केशव इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में होंडुरस की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो होंडुरस देश की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसकी जो पहली महिला राष्ट्रपति बनी है, नाम उनका है सियोमारा कास्त्रो। क्या नाम है? सियोमारा कास्त्रो इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो अगर हम लोग होंडुरस देश की बात करते हैं तो उत्तर अमेरिका महाद्वीप का यह एक देश है। टेगुसिगल्पा यहाँ की कैपिटल है और यहाँ की मुद्रा आपकी है लेम्पीरा। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में मद्रास हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो मद्रास हाई कोर्ट की बात करते हैं, मुनीश्वर नाथ भंडारी। क्या नाम है? मुनीश्वर नाथ भंडारी इसके नए चीफ जस्टिस बन गए हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में फाइजर इंडिया के अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो फाइजर इंडिया की बात हो रही है, इसके जो नए अध्यक्ष बने हैं नाम उनका प्रदीप शाह है। क्या नाम है? प्रदीप शाह उनका नाम है, यानी कि ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, सीबीआईसी की बात हो रही है और सीबीआईसी के बने हैं विवेक जौहरी। अगर आपसे पूछा जाता सीबीडीटी का तो ध्यान रखिएगा सीबीडीटी के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है जेबी मोहपात्रा। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय नौसेना के नए प्रमुख के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? नेवी की बात हो रही है और हमारे नए चीफ ऑफ नेवल स्टाफ बने हैं, नाम इनका है आर हरि कुमार। क्या नाम है? आर हरि कुमार नाम है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2021 में एग्जिम बैंक के नए प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो एग्जिम बैंक की बात हो रही है और एग्जिम बैंक के जो नए एमडी बने हैं नाम उनका है हर्षा भूपेंद्र भंगारी। क्या नाम है? हर्षा भूपेंद्र भंगारी इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2021 में भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एयरफोर्स की बात हो रही है और हमारे एयरफोर्स के जो नए प्रमुख बन गए हैं उनका नाम है एयर मार्शल विवेक राम चौधरी। क्या नाम है? एयर मार्शल विवेक राम चौधरी इनका नाम है, जो कि वायुसेना के नए प्रमुख बने हैं, यानी कि चीफ ऑफ एयर स्टाफ बने हैं, तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो इंडियन बैंक एसोसिएशन इसके नए अध्यक्ष बने हैं ए के गोयल। मैंने आपको बताया था कि ये पहले यूको बैंक के एमडी और सीईओ थे, अब ये आपके पंजाब National Bank के बन गए हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद भारतीय क्रिकेट टीम के नए कोच कौन बने? तो भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम की बात हो रही है, तो ध्यान आपको ये रखना है कि पुरुषों वाले टीम के कोच तो राहुल द्रविड़ बने हैं। कौन बना है? पुरुषों वाले टीम के तो राहुल द्रविड़ बने हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि महिलाओं वाली टीम का कौन बना है तो उनका नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है। ध्यान रखिएगा, महिलाओं की टीम के भी नए कोच पिछले साल बने थे, उनका नाम आप लोग मुझे नीचे कमेंट में बताइएगा। तो यहाँ के लिए ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के वर्तमान महानिदेशक कौन है? तो अगर हम लोग सी I S F की बात करते हैं तो इसके जो महानिदेशक हैं नाम इनका है शीलवर्धन सिंह। क्या नाम है? शीलवर्धन सिंह इनका नाम है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2021 में पंकज कुमार सिंह किस अर्धसैनिक बल के नए महानिदेशक नियुक्त किए गए? तो पंकज कुमार सिंह के जो पिता थे प्रकाश सिंह, वो भी आपके बीएसएफ के महानिदेशक रहे थे और पंकज सिंह भी इसके महानिदेशक बन गए हैं। तो ध्यान रखिएगा ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है यानी कि बीएसएफ है। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि अगस्त 2021 में संजय अरोरा हमारे किस अर्धसैनिक बल के नए महानिदेशक नियुक्त किए गए? तो संजय अरोरा जी की बात करते हैं तो ये बन गए हैं हमारे आईटीबीपी के, यानी कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के ये हमारे नए महानिदेशक बने हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं, ये है संजय अरोरा साहब। अच्छा, एक चीज आपको और ध्यान रखना है कि जो हमारे यहाँ पर SSB है यानी कि सशस्त्र सुरक्षा बल है, उसके महानिदेशक का जो कार्यभार है वो भी इस समय अरोरा जी के ही पास में है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से जो भी आपके 50 सबसे महत्वपूर्ण appointment थे जनवरी और फरवरी मार्च के मिला करके 2022 में और 2021 के लास्ट के जो कुछ प्रमुख appointment थे उनको हमने डिस्कस कर लिया है। आशा करते हैं कि आने वाले समय में जो आपको एमटीएस या CHSL वगैरह का एग्जाम देना है उनमें से आपको यहाँ से प्रश्न जरूर मिलेंगे। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे जरूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।